सभी साथियों को मेरा नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज तेरह जुलाई के जनसत्ता विश्लेषण में। आइए शुरू करते हैं आज का जनसत्ता विश्लेषण बिना किसी देरी के। प्रथम पृष्ठ पे राजनीतिक खबरें हैं जिनसे बचते हुए हम अपने संपादकीय की ओर जाएंगे, क्योंकि हमारा अभी यही काम है। कल्पमेधा में बात करी है, सुबह से शाम तक काम करके आदमी उतना नहीं थकता जितना क्रोध या चिंता से पल भर में थक जाता है। और ये शब्द हैं जेम्स एलन जी के। मन को शांत रखिए, कार्य करते रहिए, जीवन में सफलता बरकरार रहेगी। और ये लेख है संपादकीय में, प्रथम लेख है परीक्षा में सुरक्षा की कमज़ोर कड़ियाँ, लिखा है ब्रजेश कुमार तिवारी जी द्वारा। सर्वोच्च न्यायालय अब चिकित्सा स्नातक पाठ्यक्रमों के लिए आयोजित की जा गई पात्रता सह प्रवेश परीक्षा यानी नीट यूजी चौबीस से जुड़ी याचिकाओं की सुनवाई अगले हफ्ते करेगा। अठारह तारीख की डेट दी गई है। पिछले महीने नतीजे घोषित होने के बाद से ही राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसियों, ठीक है, वो बीच में कट हो गया था गलती से, कुछ खास बात नहीं, यहाँ पे सब बताया हुआ है कैसे आ, हमें समय रहते, मैं आपको रुकिए बोर्ड में बताता हूँ। जो लेख में बताया हुआ है कि पहली बात तो पेपर लीक होना बहुत कॉमन हो गया है और इसमें टेक्नोलॉजी के माध्यम से व्हाट्सएप, टेलीग्राम से ये और बृहद हो गया है, मतलब बहुत जल्दी दूर दूर पहुंच जाता है। पहली बात तो वैसी वैकेंसीज बहुत लेट आती हैं, जो पद हैं वो लंबे लंबे समय तक रिक्त पड़े रहते हैं, उसके ऊपर से वैकेंसी जब आती है तो ऐसी घटनाओं की वजह से छात्र परेशान रहते हैं। सॉल्वर गैंग, माफिया तकनीकी दूरभाष यंत्रों का इस्तेमाल करके दूर दूर तक लोगों तक पेपर पहुंचा देते हैं, जिससे पेपर लीक हो जाता है। और ये भी लेखक ने हमको ध्यान केंद्रित करते हुए कहा है कि जब जब ऐसे लोगों को जेल भी हो जाती है कड़े प्रावधानों के अंतर्गत, फिर भी ये बाहर आ जाते हैं और फिर से यही काम करते हैं। मतलब कानून का अभी भी उतना सख्ती से पहरा नहीं है। लेखक ने ये भी हमको बताने का प्रयास करा है कि online based examinations, computer based examinations में लीक होने के चांसेस ज़्यादा हैं।
वो तो हालाँकि पेपर बेस में भी हो ही रहे हैं, मगर इनमें ज़्यादा हैं। तकनीकी फायरवॉल सिक्योरिटी सिस्टम्स को ब्रेक करके या एक्सेस को, जैसे एसएससी में बहुत पहले ये चर्चा में आया था कि कुछ कंप्यूटर सेंटरों ने जो जहाँ एग्ज़ाम हॉल में कंप्यूटर रखे होते हैं उसका रिमोट एक्सेस दिया। रिमोट एक्सेस मतलब कि उस कंप्यूटर में जो भी हो रहा है वो एक सॉफ्टवेयर के माध्यम से दूर रखे किसी सॉल्वर के कंप्यूटर पे भी आएगा। मतलब छात्र क्या करेगा, छात्र मैं कुछ नया ही बना देता हूँ। ये मान लीजिए कि बंदा गया कंप्यूटर लैब में जहाँ पे उसका एग्ज़ाम सेंटर था, उसने अपना लॉगिन आईडी वगैरह सेट कर दिया। अगर वो माफिया वाली लैब होगी, इस एग्ज़ाम सेंटर होगा, सब मिले होते हैं, पूरी पूरी सिस्टम बनाया हुआ है, तो वो पहले से ही सिस्टम सेटिंग ऐसी कर देंगे कंप्यूटर में कि उसका रिमोट एक्सेस दूर किसी रखे कंप्यूटर पे होगा। या तो वो कंप्यूटर उसी उसी बिल्डिंग में कहीं ना कहीं होगा, या वो कंप्यूटर जहाँ पे होगा किसी को पता भी नहीं होगा, बहुत दूर कहीं होगा। फिर जैसे ही छात्र अपनी लॉगिन डिटेल्स को एंटर करेगा, ऑटोमेटिकली यहाँ पे लॉगिन हो जाएगी। मतलब अब जो भी इस कंप्यूटर में हो रहा होगा वो इस कंप्यूटर में भी होगा। मतलब कहना क्या चाह रहे हैं, कहना ये चाह रहे हैं कि सॉल्वर यहाँ बैठे बैठे पूरा पेपर आपका सॉल्व कर देगा, वहाँ पेपर आपका सॉल्व हो जाएगा। आपको बस यहाँ पे बैठना है और सोते रहना है, पेपर सबमिट यहीं से हो जाएगा, एवरीथिंग is done, और आप भर्ती में उत्तीर्ण हो जाएँगे। ये चल रहा था कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में स्कैम करने का तरीका, समझे आप। जैसे जैसे प्रतियोगी परीक्षाओं का दौर तेजी से बढ़ा है, अनियमितता की प्रकृति भी बहुत बड़ी हो गई है। भर्ती उपयोग आयोगों में राजनीतिक संपर्क वाली नियुक्तियों पर पूरी तरह रोक लगाई जाए, ये भी ज़रूरी है। देखिए, जो टेंडर्स वगैरह होते हैं ये पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस होते हैं, उन्हीं लोग को दिए जा रहे हैं जिनका लिंक होता है, इस पर रोक लगानी चाहिए। अधिकतर परीक्षा केंद्र निजी संस्थानों में होते हैं, उनमें से कई मानक के अनुरूप नहीं हैं। सार्वजनिक परीक्षा अधिनियम 2024 में कई खामियां हैं जिसमें तत्काल सुधार की आवश्यकता है। ये सन बेसिकली नया कानून लाया गया था जिससे कि चीटिंग, नकल वगैरह को अपराध घोषित करके जेल में डाला जाएगा। तो सार्वजनिक परीक्षा के पर्चाफोड़ का एक अपराध बड़े पैमाने पर जनता को प्रभावित करता है। इस कानून में बहुत सी खामियां निकल के आ रही हैं। भारत अधिनियम में कारावास की न्यूनतम अवधि तीन साल है, जिसे दस साल करना चाहिए था। अरे भैया, तीन साल इतने ऐसे अपराधियों के लिए जो ये काम करते हैं, तीन साल कोई अपराध, कोई बड़ी बात नहीं है। हमें लग रहा है तीन साल हमने उनको जेल कराने के लिए प्रावधान दे दिया है। पेपर लीक कराने पे तो उम्र कैद और मिनिमम दस साल होनी चाहिए।
चौदह पंद्रह साल से पहले निकले ही ना बंदा बाहर। और मैं तो कहता हूँ कि ये तो बहुत ही सीरियस फाइन्स लेने चाहिए इनसे और साथ ही इनकी जेल टर्म बहुत बढ़ा देना चाहिए, क्योंकि ये किसी का करियर बर्बाद कर रहे हैं। तीन साल क्या होता है? तीन साल तो नॉर्मल केसेस में निकल आते हैं, बरी हो जाएगा। वहीं निर्धारित सज़ा की राशि अपराध की गंभीरता के अनुरूप नहीं है। इसमें समयबद्ध जांच का कोई प्रावधान नहीं है। अधिनियम के तहत किसी अपराध के लिए जुर्माना अदा न करने की स्थिति में कारावास की अतिरिक्त सज़ा के साथ साथ अपराधी की संपत्ति जब्त करने का प्रावधान भी शामिल किया जाना चाहिए था। इसके अलावा अनुचित साधनों का लाभ उठाने में शामिल उम्मीदवार को भविष्य की किसी भी परीक्षा के लिए अयोग्य घोषित किया जाना चाहिए। जो भी छात्र अगर इस एक्टिविटी में इन्वॉल्व करा जाता है, मतलब चीटिंग वगैरह में, तो उसे लाइफ टाइम डिबार कर देना चाहिए। सरकारी विभागों में नौकरी पाने के लिए छात्र कमर तोड़ मेहनत करते हैं, मगर ईमानदारी से प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्रों का हौसला बाहर रहा है। आज उनके अंदर निराशा है और इससे इनके परिवार का मनोबल भी टूट रहा है। परीक्षा एजेंसी का अपना प्रिंटिंग प्रेस हो या एक घंटे पहले सॉफ्ट कॉपी की कोड लॉक के माध्यम से सीधे भेजा जाए और परीक्षा केंद्र में मौजूद अभ्यर्थियों को वहीं प्रिंट करके वितरित किया जाए। ये समाधान बहुत अच्छा है कि पहले से ही छपाई मत करिए आप, वहीं प्रिंटिंग की सुविधा रखिए। इस विधि से प्रश्न पत्रों पर छपाई में से थोड़े महंगे ज़रूर होंगे और सुरक्षित रहेंगे। कोड लॉकिंग कराइए, कुछ भी करिए, मगर सिक्योर करिए इस एग्जाम सेंटर को। और जो नया कानून लाया गया था सार्वजनिक परीक्षा अधिनियम 2024, इसमें बहुत कमियां हैं अभी भी, पता नहीं सरकार को समय रहते इसमें निर्णय लेना चाहिए, छात्रों के भविष्य की बात है। अगला लेख है आंदोलन और अवरोध, और ये है किसान आंदोलन को लेके। किसान आंदोलन को दबाने की जैसी कोशिश हरियाणा सरकार ने की है, वैसी देश में कहीं नहीं देखी गई है। तीन कृषि कानूनों के विरोध में आंदोलन शुरू हुआ तो हरियाणा सरकार ने पंजाब और हरियाणा की तरफ दिल्ली की तरफ बढ़ रहे किसानों को रोकने के लिए सड़कें खुदवा दी थीं। फिर जब तीनों कानून को वापस लेने का वक्त केंद्र सरकार की तरफ से किए गए वादे पूरे ना किए जाने पर पाँच महीने पहले दूसरी बार पंजाब और हरियाणा के किसानों ने दिल्ली की तरफ कूच किया तो हरियाणा सरकार ने शंभू सीमा, शंभू बॉर्डर बेसिकली है, उन्हें रोक दिया। राजमार्ग पर दीवारें खड़ी कर दी, मोटी मोटी कीलें गाड़ दी गईं। किसानों ने वहीं डेरा डाल दिया तो कई दिन तक उन पर ड्रोन से आंसू गैस के गोले बरसाए गए। तो ये सब स्टेट ने ये प्रयास करे कि आंदोलन को रोका जा सके।
उस दौरान हरियाणा पुलिस की तरफ से गोलीबारी भी की गई, जिसमें एक युवक की मौत हो गई। राजमार्ग पर अवरोध खड़े किए जाने की वजह से रोज़ाना हज़ारों आम लोगों को तमाम मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। देखिए, नेशनल हाईवे से एंबुलेंस गुजरती है, नेशनल हाईवे से लोग यहाँ से वहाँ ट्रैवल करते हैं, माल ढुलाई होती है, ट्रक्स जाते हैं, पूरा लॉजिस्टिक्स चेन जाता है, देश का ट्रेड होता है, सब दिक्कत हो जाता है। और सर्वोच्च न्यायालय ने कह दिया है कि हरियाणा सरकार की इस तरह राजमार्गों पर बाधा खड़ी करने का कोई हक नहीं है। राज्य सरकार की तो यातायात को सुगम बनाने की जिम्मेदारी होती है। दरअसल गोलीबारी में मारे गए युवक की न्यायिक जांच कराने के पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के आदेश के खिलाफ हरियाणा सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय से गुहार लगाई थी। उसी की सुनवाई करते हुए अदालत ने कहा कि शंभू सीमा से अवरोधक तुरंत हटाए जाएं। किसान भी नागरिक होते हैं और उन्हें सरकार के सामने अपनी मांग रखने का हक है। इसी तरह कानूनों के विरोध में उठे आंदोलन को दबाने के लिए दिल्ली की सीमाओं पर किसानों को रोकने के लिए बड़ी बड़ी कीलें ठोकी दी गई थी। अब भी सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि किसानों को अपनी मांग रखने का अधिकार है और राजमार्गों को किसी भी रूप में रोका नहीं जाना चाहिए। मगर लगता है कि अदालतों के बार बार ये रेखांकित करने के बावजूद सरकारों को ऐसे लोकतांत्रिक तकाजे की कोई परवाह नहीं है। Right to dissent is the part of democracy. कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ेंगे। लापरवाही की बाढ़। राजधानी दिल्ली में कई इलाकों में सभी एक से कभी लोगों के पानी के लिए तरसने की खबर आती है। तो अच्छा, ये वाला आर्टिकल मैं पहले बता चुका हूँ। इसमें ये बताया गया विडम्बना है कि एक तरफ देखिए हम लोग पूरी गर्मी में सूखे में पड़े रहते हैं कि बारिश नहीं हो रही, वाटर टेबल नीचे जा चुका है, फिर अचानक से जब बारिश हो रही है तो हम लोग संभाल नहीं पाते हैं, मतलब सरकार संभाल नहीं पाती है, जल भराव हो जा रहा है, पानी रिस रहा है, पूरे रोडों पे आ चुका है। इसको लेके अगर आप वीडियो देखिएगा, मैं तो बता चुका हूँ डिटेल में। आ, मेरे ख्याल से ग्यारह दस आ तेरह है, तेरह बारह, शायद ग्यारह वाली वीडियो है जिसे मैंने इसके बारे में पूरी डिटेल में बताया हुआ है, अब वो पढ़िएगा। और इसके अलावा ऐसा कुछ विशेष नहीं है, बाकी आप भी एक बार का अध्ययन करिएगा और जो भी current affairs यहाँ पे छूट गई होगी मैं वेबसाइट पर कर दूंगा। पेपर बहुत अच्छा है, मैं आज भी कहता हूँ कि जनसत्ता की जो क्वालिटी है आर्टिकल्स की और जो न्यूज़ का कंटेंट है वो बहुत ऊपर है, कई हिंदी अखबारों से बहुत ऊपर है। आज के लिए इतने रखते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।